मेरा education and basic information channel में आप सब लोग को हार्दिक स्वागत है। आज की मेरा video की टॉपिक है, क्या है? टाइप ऑफ fire hose और उसके क्या है? Type of fire hose. Hose fire का होस पाइप कितना टाइप की होता है, उसकी लेंथ कितना है, उसकी diameter कितना है, वो कौन सा मटेरियल से बना हुआ है। तो इस video के जरिए आपको टाइप ऑफ hose के बारे में डिटेल सीखने मिलेगा। आइए चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले हमने क्या है, टाइप ऑफ hose, कितने टाइप की होज होता है, यानी फायर के कितने टाइप की होज होता है। हमेशा फायर का दो टाइप की होज होता है। पहला होता है delivery hose, delivery hose, hose. दूसरा नंबर में क्या आता है, suction hose, suction hose. अभी क्या है कि हमने तो सीख लिया है टाइप ऑफ hose में एक क्या होता है, डिलीवर करने के लिए कोई भी मतलब फायर फाइटिंग का जो भी होज होता है, delivery hose का मतलब होता है किसी भी हाइड्रेंट या फायर टेंडर या किसी भी इक्विपमेंट में, फायर फाइटिंग इक्विपमेंट में एक जगह से दूसरे जगह पानी को मतलब पहुंचाने के लिए या डिलीवर करने के लिए जो इक्विपमेंट यूज़ करता है उसको delivery hose. और कोई भी फायर टेंडर, टैंक या किसी भी मतलब किसी भी फायर का इक्विपमेंट के अंदर पानी सक करके मतलब स्टोर करने के लिए जो पाइप यूज़ किया जाता है उसको suction pipe बोलता है। तो इसका delivery hose कितना टाइप की होता है, delivery hose भी तीन टाइप का होता है, ठीक है। कितना टाइप के होता है delivery hose? सबसे पहला टाइप क्या होता है, percolating hose, percolating, percolating hose. पहला नंबर में delivery hose क्या किस कौन सा नंबर में आता है, पहला जो टाइप ऑफ delivery hose उसमें तीन टाइप का होता है, परकुलेटिंग होज। दूसरा नंबर में क्या आता है, non percolating hose, non percolating hose, ठीक है। और तीसरे नंबर में क्या आएगा, तीसरे नंबर में आएगा hose reel hose. क्योंकि हमें कोई भी मतलब डिलीवरी का मतलब होता है कोई भी मतलब पानी को या किसी भी लिक्विड को क्या करना है, डिलीवर करने के लिए जो फायर का, फायर के जो भी इक्विपमेंट यूज़ किया जाता है उसको क्या बोलता है, delivery hose बोलता है। तो इसको क्या है, तीन टाइप का क्या होता है, होज होता है, percolating hose, non percolating hose और hose reel hose. अभी हम किसी भी फायर टेंडर में या किसी भी टैंक में जिसके द्वारा, जिस इक्विपमेंट द्वारा पानी साफ किया जाता है उसको क्या बोलता है, suction pipe बोलता है। और भी suction pipe कितने टाइप के होता है, अभी टाइप ऑफ suction वो भी क्या होता है, दो प-, दो टाइप का होता है। कितना टाइप के होता है suction, suction hose कितना टाइप की होता है? दो टाइप की होता है। क्या है? Partially embedded embedded suction suction hose. ठीक है, ये हो गया पहला number, partially embedded suction hose. अभी दूसरा नंबर में क्या होता है? तो fully embedded fully embedded suction suction hose. अभी हमने क्या सीखा है, अभी हम इस video के जरिए हमने क्या सीखा है, suction मतलब delivery hose pipe कितना टाइप की होता है, दो टाइप की होता है, suction hose और delivery hose. Delivery hose तीन टाइप का होता है, क्या क्या होता है, percolating hose, non percolating hose, hose reel hose. और suction pipe दो टाइप की होता है, suction क्या होता है, पार्शियली एम्बेडेड suction hose और फुल्ली एम्बेडेड suction hose. और हम है तो सबसे पहले चलते हैं कि suction जो होज होता है वो दो टाइप की होता है। क्या होता है, पार्शियली एम्बेडेड क्या होता है, suction hose. तो वो किस चीज से बना होता है, वो बना होता है ठोस रबर लाइनिंग से। यानी ठोस का मतलब क्या होता है, ठोस का मतलब होता है हार्ड, मतलब जो कठोर, उसको कहता है ठोस रबर लाइनिंग। आप स्क्रीनशॉट में भी देख सकते हो, जो हार्ड रबर से बना होता है और उसमें क्या होता है, लाइनिंग होता है suction hose में। दूसरा क्या लिखा है, इम्बिडेड। इम्बिडेड में मतलब को होता है गोल सा, कोई भी चीज ऐसे ऐसे करा जाता है उसको इम्बिडेड करता है। तो उस इम्बिडेड में क्या क्या चीज मिला होता है, इम्बिडेड जब करता है उसमें क्या क्या चीज दे, गैल्वनाइज स्टील वायर। तो हो जो मतलब क्या होता है, hose pipe, suction hose pipe होता है वो ठोस रबर से बना होता है और वल्केनाइज स्टील वायर से बना होता है। दूसरा नंबर क्या है, दूसरा नंबर में क्या होता है, फुल्ली एम्बेडेड जो suction hose होता है। दूसरा क्या होता है, फुल्ली एम्बेडेड क्या होता है, suction hose. उसका मतलब किस रबर से या कौन सा मटेरियल से बना होता है, वो ठीक इंटरनल रबर। ठीक है, ठीक का मतलब होता है क्या होता है, ठीक का मतलब होता है गरा, यानी क्या होता है वो एक गरा टाइप का क्या होता है, रबर मिक्स वाला होता है। और वो पाइप कैसा होता है, ये होता है partially embedded suction hose pipe से क्या होता है, छोटा होता है। और वो पाइप क्या होता है, दूसरा नंबर वो किससे एम्बेडेड क्या होता है, स्प्रिंग ऑफ वायर। इसमें छोटे छोटे क्या होता है, एक वायर की तरफ क्या होता है उसमें रबर के साथ मिक्स करके इस होस पाइप को बनाया जाता है। नेक्स्ट हम चलते हैं कि होस जो हमने बताया है delivery hose, उसका क्या है, कितना टाइप की होता है। देखो ये जो delivery hose है, ये जो delivery hose है इसका तीन टाइप की मैंने बताया था। सबसे पहले आपने पता होगा कि आपने कहीं पे भी कहीं पे भी साइट में देखा होगा कि क्या है पा, पार्कुलेटिंग होस। पार्कुलेटिंग होस क्या होता है, रबर और कैनवास के जरिए बनाया जाता है। कैनवास का मतलब होता है जो जैसे कपड़े से बनाया हुआ जो इक्विपमेंट होता है उसको कैनवास बोलता है। तो कैनवास और रबर के मिक्स से क्या होता है, ये होस पाइप बनाया जाता है और उसकी जो अंदर की जो पोलेप होता है वो थोड़ा सा रबर मिक्स किया जाता है, वेल्कोनाइज क्या होता है रबर के साथ। तो इस जो होस पाइप है वो कहाँ यूज़ किया जाता है, ये होस पाइप कहाँ यूज़ करता है, अक्सर फॉरेस्ट फायर में यूज़ किया जाता है। आजकल होटल बिल्डिंग सोसाइटी में भी इसको यूज़ किया जा रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो आपने होस पाइप देखा है पार्कुलेटिंग होस पाइप हमेशा आप देखते ही पहचान जाओगे कैनवास होस पाइप होता है। दूसरा होता है नॉन पार्कुलेटिंग होस पाइप, ठीक है। नॉन पार्कुलेटिंग या इसमें जो पार्कुलेटिंग होस पाइप में जो होता है उसके अपोजिट होगा। ये पहली बात तो कैनवास से बनाया हुआ नहीं होगा, ये किससे बनाया होता है, ये बनाया होता है, इसको जो दूसरा नंबर में जो बनाया होता है वो ये बनाता है किससे, रबर से, R U double B E R rubber, ठीक है। और रबर के साथ साथ इसके क्या होता है, उसमें क्या रेनफोर्स जैकेट, इसके जो ऊपर के जो पोलेप होता है उसको क्या कहता है, रेनफोर्स जैकेट। रबर, रबर का होस पाइप होता है और रेनफोर्स जैकेट ऊपर का पोलेप होता है और अंडर का जो पोलेप होता है कि इनर लाइन ऑफ, ठीक है, वेल्कोनाइज जो होता है, हमने अभी बताया था, जो वेल्कोनाइज जो रबर है अंदर की पोलेप होता है, ये एक प्रकार की रबर होस होता है। तो और तीसरा नंबर में क्या है कि hose reel hose. देखो hose reel hose हमेशा क्या होता है, एक जगह ही इंस्टॉल किया जाता है, उस वो पोर्टेबल नहीं है, कहीं पे इधर से इधर आप ले नहीं जा सकता है। एफएससी के अंदर होस पाइप हो सकता है, फायर टेंडर में hose reel hose हो सकता है, एफएससी के अंदर hose reel hose होता है। उसकी जो भी बॉडी का मूविंग पार्ट, उसकी जो भी पार्ट होता है वो स्टील या आयरन या लोहे से बनाया जाता है। और उसकी मतलब जो होता है उस रबर को जहाँ पे होस मतलब hose reel hose का जो रबर पाइप होता है वो क्या होता है, ठोस रबर से यानी एक गाढ़ा रबर से बनाया जाता है। और इसका क्या है, इसका मुख्य काम होता है ये भी किसी भी फायर फाइटिंग में मतलब पानी को डिलीवर करना। अभी नेक्स्ट हम चलते हैं कि suction hose pipe है वो कितना लेंथ होता है और उसके diameter कितना होता है। देखो जो suction hose pipe है उसकी जो लेंथ है, ठीक है, 15 मीटर भी होता है, ठीक है, कितना होता है, 100 मीटर का होता है और 125 मीटर का भी होता है। तो ये नेक्स्ट आ गया उसके diameter कितना होता है। जो suction hose pipe है उसके diameter कितना होता है, वो आता है 70 एम एम का भी आता है, मैक्सिमम कॉमन जो यूज़ किया जाता है 100 एम एम का है और 140 एम एम का, ठीक है। उसका जो diameter होता है वो अक्सर जो नॉर्मली यूज़ किया जाता है उसकी जो होस suction hose pipe का वो होता है 70 एम एम, सौ एम एम, एक सौ चालीस एम एम। अभी हम नेक्स्ट चलते हैं जो delivery hose pipe, हर जगह आपने देखा होगा फायर हाइड एफ एस सी में, एफ एस बी में, कहीं पे भी फायर टेंडर में, तो वो delivery hose का जो लेंथ होता है देखो 15 मीटर, मैक्सिमम 15 मीटर, ठीक है, 22.5 मीटर, और कितना मीटर होता है, 30 मीटर, ठीक है। ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और इसका diameter कितना होता है, मिनिमम, मिनिमम कॉमन 68 एम एम का सबसे ज़्यादा रहता है, और 70 एम एम का भी होता है, 38 एम एम का भी होता है, ठीक है। और नेक्स्ट हम चलते हैं कि hose reel hose का लेंथ कितना होता है, hose reel hose का लेंथ कितना होता है। ये देखो मैक्सिमम और मिनिमम ये 30 मीटर का आता है, ठीक है, और मैक्सिमम 60 मीटर का आता है। और इसका diameter कितना होता है, सिर्फ एक ही होता है, 19 एम एम, यानी 19 एम एम उसके diameter होता है। और आई होप आप इस video के ज़रिए आपने fire hose pipe के कुछ ना कुछ बेसिक या आपको नॉलेज आया होगा, तो इस video के ज़रिए आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट हुआ तो प्लीज़ आप मेरे video सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।